करनाल जिले में डेंगू के मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है। जिले में डेंगू के अठतीस नए मामले सामने आ चुके हैं। दूसरी ओर स्वास्थ्य विभाग की ओर से डेंगू के मरीजों के लिए सिविल अस्पताल में एक वार्ड अलग से बनाया गया है। इस वार्ड में दस बेड है, जिसमें मरीजों का इलाज चल रहा है। फिलहाल डेंगू से किसी की मौत नहीं हुई, लेकिन सरकारी और प्राइवेट अस्पताल में बुखार के मरीजों की लाइनें लग रही हैं। स्वास्थ्य विभाग की चार टीमें प्रतिदिन घर घर जाकर लार्वा की जांच भी कर रही है। वहीं टीम रक्त के सैंपल लेकर भी जांच कर रही है। इस बार बारिश ज्यादा हो रही है, यही कारण है कि मच्छरों की संख्या बढ़ रही है। स्वास्थ्य विभाग की टीम ने प्राइवेट अस्पताल संचालकों को भी सख्त निर्देश दिए हैं कि वे संदिग्ध डेंगू मरीजों की जानकारी और सैंपल जांच के लिए स्वास्थ्य विभाग के पास भेजें। डेंगू के बढ़ते मामलों को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग के साथ साथ जिला प्रशासन भी सतर्क है। शहर में फॉगिंग का कार्य तेजी से चल रहा है, लेकिन मरीजों की संख्या भी तेजी से बढ़ रही है। डेंगू के अब तक अठतीस मामले सामने आ चुके हैं। नागरिक अस्पताल में डेंगू के मरीजों के लिए अलग से दस बेड का वार्ड बनाया गया है। सभी को सावधानियां बरतने की भी इस वक्त आवश्यकता है।
तो हमारे जो अस्पताल में ओपीडी पहले से काफ़ी बढ़ती जा रही है। अगर हम कल की भी बात करें तो कल हमारे पास लगभग साढ़े अठारह सौ की ओपीडी थी और इसमें लगभग चार सौ अस्सी के करीब मेडिसिन विभाग की ओपीडी है। इस चार सौ अस्सी में लगभग सवा सौ से डेढ़ सौ के बीच में सवा बुखार के पेशेंट हैं और जिनको टेस्ट करवाए जाते हैं। और टेस्ट हमारी लेबोरेटरी है, जो एक हमारी आधुनिक लेबोरेटरी हमने बनाई हुई है, उसमें टेस्ट सभी प्रकार के ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट टेस्ट ये हमारे यहाँ होते हैं, टोटली फ्री होते हैं। इसमें क्योंकि अब डेंगू का सीज़न चल रहा है तो इसमें डेंगू के अभी तक जो हमारी लेबोरेटरी में जितने भी टेस्ट हुए हैं उसमें कल तक जो है अठतीस केस, thirty eight cases positive dengue के मिले हैं हमें। देखो, जैसे डेंगू सबको अब आजकल सबको पता है कि डेंगू मच्छर से फैलता है। आजकल मच्छरों का सीज़न है, जीरी का सीज़न है, जिसमें पानी खड़ा होता है, बारिशों के कारण पानी खड़ा होता है। तो जब तक पानी का रहेगा और टेम्परेचर में बहुत ज़्यादा एकदम वेरिएशन नहीं आती तब तक ये डेंगू का सीज़न रहेगा। तो इसके लिए लोगों के हाथ में काफ़ी स्वयं से बचाव के लिए लोगों के हाथ में काफ़ी सारी चीज़ें हैं कि वह आस-पास अपने पानी ना खड़ा होने दें, शाम को दरवाजे बंद रखें ताकि मच्छर अंदर ना आ सकें, कपड़े पूरी बाजू के डालें, जहाँ भी पानी खड़ा दिखे उसके ऊपर तेल छिड़क दें। तो कुछ बचाव हम स्वयं भी करें मच्छरों से तो इस डेंगू की बीमारी से रोक बचाया जा सकता है खुद को। देखिए, सरकार ने एक बड़ा सराहनीय कदम उठाया है कि जिससे गरीब लोगों को डेंगू के ट्रीटमेंट में बड़ा मदद मिलेगी, क्योंकि डेंगू का ट्रीटमेंट में जो मेन खतरा होता था वो प्लेटलेट्स कम हो जाते थे और उस प्लेटलेट्स के कम के कारण, कम होने के कारण ही बाकी सारी कॉम्प्लिकेशन होती थी। और ये प्लेटलेट्स क्योंकि ब्लड से सेपरेट करके बनाया जाता है तो इसमें काफ़ी कॉस्ट लगती है। पहले इसीलिए सरकार ने कम से कम फीस रखी हुई थी, लेकिन बाहर प्राइवेट में काफ़ी महंगे वो प्लेटलेट्स मिलते थे और गरीब आदमी को खरीद खरीदने के लिए मजबूर होना पड़ता था। परंतु सरकार ने बड़ा सराहनीय कदम उठा उठाते हुए अब सभी के लिए सेवा फ्री कर दी गई है। तो जो गरीब आदमी है, जो बेचारा बाहर इसके कारण कहीं ना कहीं अपने आप को असमर्थ पाता था इलाज करवाने में, तो वो डेंगू का इलाज आसानी से करवा सकता है।